सो फ्रेंड्स फाइनली आप लोगों की डिमांड पे लेके आ गया हूं सबसे मोस्ट डिमांडेड लैपटॉप है, जो है Acer Aspire 3, जो आता है AMD Ryzen 5 7430U processor के साथ है। और फ्रेंड्स मैंने इस लैपटॉप की कम्युनिटी पोस्ट की थी तो वहां भी कुछ क्वेश्चंस देखने को मिले थे कि रैम अपग्रेड होगी, SSD अपग्रेड होगी या नहीं। सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर करूंगा, तो बने रहिए वीडियो में, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है। और जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि सेल से पहले इस लैपटॉप का डेडिकेटेड रिव्यू आपको चैनल पर मिल जाएगा, तो मैंने अपना प्रॉमिस पूरा किया। तो ये है लैपटॉप का बॉक्स और देख सकते हो बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है Acer Aspire 3। और मैन्युफैक्चर डेट की बात करूं तो अभी रिसेंटली में ये वाला मॉडल लॉन्च हुआ है। तो एक्साइटमेंट को कंटिन्यू रखते हुए बॉक्स को करते हैं ओपन। लैपटॉप के बॉक्स कंटेंट की बात करें तो काफ़ी सारा पेपर वर्क मिल जाता है, वैसे इसकी ज़रूरत वैसे आज के टाइम पे है नहीं। और एक मिल जाती है प्रीमियम क्वालिटी की पावर कॉर्ड। और फ्रेंड्स देख सकते हो 65 वोल्ट का टाइप सी अडाप्टर तो नहीं है, बारीक पिन में अडाप्टर देखने को मिल रहा है। और यहाँ मैं सिर्फ एसर को यही कहना चाहता हूँ कि आप थर्ड पार्टी चार्जर बनवा रहे हो, कम से कम अपने ब्रांड का चार्जर दो जो ज़्यादा अच्छा रहे। और फाइनली अपना लैपटॉप है। तो ये है लैपटॉप का फर्स्ट इंप्रेशन। और ये लैपटॉप है प्योर सिल्वर कलर में है और यहाँ ऊपर एसर की ब्रांडिंग मिल जाती है। इस लैपटॉप की अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो टोटल लैपटॉप ABS build से बना हुआ है। और फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं, जैसे ही मैं टॉप पे प्रेस कर रहा हूँ तो मेरे को फ्लैक्स भी कम ही देखने को मिल रहा है। टॉप कवर पे काफ़ी फिनिशिंग आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन यहाँ मैं आपको बता दूँ ये लैपटॉप है पॉली कार्बोनेट बिल्ड से बना हुआ है। लेकिन अगर मैं इसे कंपेयर करूँ एसर एस्पायर लाइट, जो भी मैंने रिसेंटली में रिव्यू किया था, तो फ्रेंड्स यहाँ मुझे काफ़ी डिफरेंस देखने को मिल रहा है। उस लैपटॉप की टॉप कवर मेटल की देखने को मिल रही थी, लेकिन ये लैपटॉप पॉली कार्बोनेट बिल्ड से बना हुआ है। और कंपनी कह रही है अल्ट्रा स्लिम, मुझे इतना स्लिम तो लग नहीं रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं एसर एस्पायर लाइट ज़्यादा स्लिम देखने को मिल रहा है कंपेयर टू इस लैपटॉप के। बॉटम में फोर कॉर्नर रबर ग्रिप्स दी हुई है और रबर ग्रिप्स देख सकते हो काफी थिक देखने को मिल रही है। जब भी आप लैपटॉप को टेबल पर रखोगे तो बिल्कुल अच्छी ग्रिप बनी रहेगी और काफी सारा एयर इंटेक देखने को मिल जाता है। और बॉटम में ही टू टू आठ के स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। ऑडियो क्वालिटी अभी आगे टेस्ट कराएंगे। और फ्रेंड्स मुझे इस लैपटॉप में काफी अच्छी बात ये लगी, देख सकते हो अलग से आपको एम डॉट टू स्लॉट बाहर ही देखने को मिल जाएगा। टू स्क्रू को ही ओपन करना है और आप बाहर की बाहर ही SSD अपग्रेड कर सकते हो, जो कि मुझे एसर का ये अपग्रेड काफी शानदार देखने को मिल रहा है। लैपटॉप को ओपन करने की जरूरत ही नहीं है, बाहर से ही SSD को आप अपग्रेड कर पाओगे। इवन इस लैपटॉप की टॉप लिड को आप सिंगल हैंड से ओपन कर पाओगे, जो कि काफी अच्छा लग रहा है, क्योंकि इतने कम बजट के लैपटॉप में लिड को आप ओपन कर सकते हो। और हिंज की क्वालिटी पर्सनली मुझे काफी शानदार देखने को मिल रही है। और मैक्सिमम आप टॉप लिड को 180 डिग्री तक रोटेट कर सकते हो। और स्क्रीन बबल आपको इतना देखने को मिलेगा जो कि कम लग रहा है और सामने की तरफ एसर की ब्रांडिंग की गई है और आगे की तरफ ही एयर एग्जॉस्ट दिया हुआ है। काफी सारे यूजर्स के मन में ये डाउट रहता है कि एयर एग्जॉस्ट डिस्प्ले के पास ही है तो उससे कोई डिस्प्ले में कोई इश्यूज देखने को मिलते हैं या नहीं। तो फ्रेंड्स वो मैं आपको बता दूं, एयर एग्जॉस्ट से डिस्प्ले को कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। इस लैपटॉप में क्वाड स्पीकर दिए हुए हैं, टू बॉटम में और टू फ्रंट साइड की तरफ है। तो एक ऑडियो का सैंपल टेस्ट कर लेता हूं। तो फ्रेंड्स जैसा कि अभी मैंने ऑडियो की क्वालिटी टेस्ट की, ऑडियो की क्वालिटी मुझे काफी शानदार सुनने को मिल रही है। इस बजट में लाउड आपको ऑडियो की क्वालिटी सुनने को मिलेगी क्योंकि फ्रंट से क्वाड स्पीकर दिए हुए हैं टू बॉटम में और टू फ्रंट साइड की तरफ है। इस लैपटॉप की अगर मैं कीबोर्ड की बात करूं तो फुल साइज का एसर कीबोर्ड दिया हुआ है और साथ ही आपको नमपैड भी मिल जाता है। और अच्छी बात, इस लैपटॉप में टू लेवल की बैकलिट देखने को मिल जाएगी। कंट्रोल करने के लिए फंक्शन एफ इलेवन पे प्रेस करना रहेगा। और फ्रेंड्स इस कीबोर्ड को देख के मुझे सैमसंग के कीबोर्ड की याद आ रही है, सेम डिजाइन जैसा ही देखने को मिल रहा है। और जैसे मैं कीबोर्ड पे प्रेस कर रहा हूं तो मेरे को फ्लैक्स ना के बराबर ही देखने को मिल रहा है। ओवरऑल कीबोर्ड की क्वालिटी काफी शानदार देखने को मिल जाती है। इस लैपटॉप की अगर मैं ट्रैक पैड की बात करूं तो काफी लार्ज साइज का ट्रैक पैड दिया हुआ है जो Windows 11 के सारे ही जेस्चर को सपोर्ट करता है। और जैसे मैं इस पे वर्क कर रहा हूं तो काफी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है। और इस लैपटॉप के पाम रेस्ट पे प्रोसेसर और यहाँ एसर एस्पायर के कुछ हाईलाइट फीचर्स को मेंशन किया गया है। इस लैपटॉप के तकनीकी स्पेसिफिकेशन और अपग्रेड्स की बात करें तो इसमें मिलता है राइजन का लेटेस्ट प्रोसेसर है, Ryzen 5 7430U processor है। इसकी मैक्सिमम क्लॉक स्पीड 4.3 गीगाहर्ट्ज तक जा सकती है। 6 कोर 12 थ्रेड और 16 एमबी की कैश मेमोरी दी हुई है। फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं प्रोसेसर काफी पावरफुल रहने वाला है और ये जिस प्राइस पे आ रहा है वो तो आपको आगे बताएंगे और इसकी परफॉर्मेंस भी आपको आगे टेस्ट कराऊंगा। सिक्सटीन जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम दी हुई है और आप इन फ्यूचर में रैम को अपग्रेड भी कर पाओगे। फाइव वन टू जीबी की P C I N V M E gen four S S D दी हुई है जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने आई रही है। और मुझे अच्छी बात यह भी लगी, बिना बैक पैनल ओपन किए आप इन फ्यूचर में एस एस डी को अपग्रेड कर पाओगे। कनेक्टिविटी की बात करें तो लेटेस्ट वाईफाई 6 और ब्लूटूथ 5.1 दिया हुआ है और इस लैपटॉप में आपको आर जे फोर्टी फाइव पोर्ट नहीं मिलता है। एसर एस्पायर लाइट इससे स्लिम था फिर भी उसमें वो पोर्ट था, लेकिन इसमें नहीं है। कहीं ना कहीं वही है, बजट का फर्क तो देखने को मिलेगा ही। साथ इस लैपटॉप में AMD Radeon graphics देखने को मिल जाता है। और इस लैपटॉप में काफी सारे एसेसरीज पोर्ट्स दिए हुए हैं। तो राइट साइड में one USB three point two type A का port, one USB two point zero type A का पोर्ट भी दिया हुआ है अभी के टाइम पे 2.0, और एक micro SD card reader slot मिल जाता है और साथ ही three point five M M audio jack. वहीं लेफ्ट साइड में सिक्योरिटी स्लॉट मिल जाता है, पावर इनपुट का पोर्ट दिया हुआ है, एचडीएमआई पोर्ट मिल जाता है और साथ ही one USB three point two type A का पोर्ट दिया हुआ है और two USB three point two type C port दिए हुए हैं। और इन दोनों ही पोर्ट से आप पावर डिलीवरी और डिस्प्ले आउटपुट नहीं ले पाओगे, ओनली दोनों पोर्ट से आप फास्ट डाटा ट्रांसफर कर पाओगे।
अगर पावर डिलीवरी भी होता तो इन फ्यूचर में और भी बेटर रहता। मैंने इस लैपटॉप की ओवरऑल परफॉर्मेंस टेस्ट करने के लिए मल्टीपल बेंचमार्क स्कोर टेस्ट किए हैं। तो सबसे पहले सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स आपके सामने हैं। ये हैं गीकबेंच सिक्स के सीपीयू और जीपीयू के स्कोर से, और ये हैं क्रॉस मार्क के स्कोर से, और ये हैं three D mark time spy के स्कोर सीपीयू और जीपीयू के। और लास्ट में मैंने इसमें पीसी मार्क टेन को रन कराया था, तो स्कोर्स आप देख सकते हो फाइव थाउजेंड से अबव देखने को मिल रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छे हैं। ओवरऑल स्कोर्स मुझे काफ़ी अच्छे देखने को मिले इस लैपटॉप में। और जब स्कोर्स इतने अच्छे आ रहे हैं तो मैं उम्मीद कर रहा हूं परफॉर्मेंस भी काफी शानदार देखने को मिलेगी। तो मैं उसी सेम फुटेज के साथ वीडियो रेंडर करने जा रहा हूं जो मैं हर लैपटॉप में टेस्ट कराता हूं। तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया है वन मिनट ट्वेंटी थ्री सेकेंड है। और जब मैंने वीडियो एनकोड किया four K to ten eighty P, एक मिनट की वीडियो फुटेज थी, तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया ओनली वन मिनट का। और जब मैंने लैपटॉप को बूट कराया तो फ्रेंड्स एटीन सेकंड के आसपास लैपटॉप बूट होने में टाइम लगा। कभी कभार आपको बताया कि अपडेट्स वगैरह चलते रहते हैं, इसी वजह से टाइम लग जाता है। ओवरऑल लैपटॉप की परफॉर्मेंस काफी शानदार देखने को मिल रही है।
तो कुछ इस तरीके की वेबकैम की क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी। एच डी वेबकैम दिया हुआ है और मैं प्रॉपर लाइट के सामने खड़ा हूँ, तब जाके कुछ ऐसी क्वालिटी आपको देखने को मिल रही है। और कह सकता हूँ कि ठीक ठाक अब जिस बजट में आ रहा है ऐसे ही वेबकैम आपको मिलेगा। और अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हैं वो इसी के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है।
ये लैपटॉप अच्छे स्पेक्स के साथ आता है और उसी के साथ एक अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले भी मिल जाती है। 15.6 इंच की full HD IPS anti glare display. Friends आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना है, इसमें आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो आप अधिकतर अगर मीडिया कंजप्शन वगैरह करते रहते हो, ओटीटी ऐप्स पे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते रहते हो, तो आपके लिए ये वाली डिस्प्ले बेस्ट रहने वाली है। और आईपीएस है तो आपको काफ़ी नेचुरल कलर देखने को मिल जाएंगे। इस लैपटॉप की अगर मैं ब्राइटनेस की बात करूँ तो एसर की ऑफिशियल साइट पे दिखा रखा है हाई ब्राइटनेस है। और अभी मैंने रिसेंटली में एसर एस्पायर लाइट है उस लैपटॉप का रिव्यू किया था, उसकी 250 निट्स की ब्राइटनेस थी, तो मैंने सोचा क्यों ना कंपैरिजन ही कर लिया जाए। इस लैपटॉप में ब्राइटनेस ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो फिर मेरा डाउट और ज़्यादा बढ़ गया, तो फिर मैंने सोचा क्यों ना सैमसंग गैलेक्सी बुक फोर से इसे कंपैरिजन किया जाए, क्योंकि फ्रेंड्स वहां उस लैपटॉप में 300 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो वीडियो में आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ सैमसंग के लैपटॉप में ज़्यादा ब्राइटनेस देखने को मिल रही है। तो यहाँ मैं श्योर हो गया हूँ कि इस लैपटॉप में 250 निट्स से आपको ज़्यादा ब्राइटनेस देखने को मिलेगी, लेकिन 300 निट्स से कम है। इसके बीच में ही आपको ब्राइटनेस देखने को मिलेगी। साथ ही 45% एनटीएससी कलर गैमट देखने को मिल जाता है। और फ्रेंड्स ये लैपटॉप जिस बजट में आता है ऐसी डिस्प्ले मिलना बहुत बड़ी बात है। मैंने इस लैपटॉप में day to day task, multitasking, tele work, office work और इंटरनेट ब्राउजिंग वगैरह की, और मैंने टैब पे टैब भी ओपन किए, तो मुझे इस लैपटॉप में कहीं कोई लैग देखने को नहीं मिला। यहाँ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं गेमिंग ओरिएंटेड लैपटॉप नहीं है, लेकिन आपको बताया कि हम गेम टेस्ट जरूर करते हैं। देखते हैं AMD Radeon graphics के साथ ये लैपटॉप कैसा परफॉर्म करता है, और साथ ही इसमें सिक्सटीन जीबी की रैम लगी हुई है। तो देखते हैं। तो सबसे पहले मैं प्ले करने जा रहा हूँ G T A five. Game settings की बात करें तो मैंने इस गेम को फुल एच डी मीडियम सेटिंग्स पे प्ले किया है, और जैसा कि आप देख पा रहे हो सीपीयू और जीपीयू 50 से 60 डिग्री के आसपास जा रहे हैं। रैम अप्रॉक्स सेवन जीबी के आसपास यूज आ रही है, और जैसा कि आप देख पा रहे हो 40 से 50 एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है।
गेम काफी स्मूथ चल रहा है और फ्रेंड्स मुझे गेम में कोई भी लैग देखने को नहीं मिल रहा है फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ है। नेक्स्ट गेम में प्ले करने जा रहा हूँ sniper elite two. Game settings की बात करें तो मैंने इस गेम को भी फुल एचडी मीडियम सेटिंग्स पे प्ले किया है। और फ्रेंड्स आपको भी बताया कि एएमडी रेडियन के साथ गेमिंग की परफॉर्मेंस तो काफी अच्छी देखने को मिली जाएगी। सीपीयू और जीपीयू 50 डिग्री के आसपास जा रहे हैं। रैम अप्रोक्स सिक्स जीबी के आसपास यूज आ रही है और जैसा कि आप देख पा रहे हो थर्टी एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है। यहाँ भी फ्रेंड्स मैं यही कहूंगा कि गेम काफी स्मूथ चल रहा है फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ है। और लास्ट में एक और गेम टेस्ट कर लेते हैं नीड फॉर स्पीड, और मैंने इसे फुल एचडी रेजोल्यूशन पे प्ले किया है और जैसा कि आप देख पा रहे हो सिक्सटी एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है। तो फ्रेंड्स यही कहूंगा कि फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ आपको आराम से थर्टी से फोर्टी एफपीएस की फ्रेम रेट मिल जाएगी। वैसे गेमिंग ओरिएंटेड लैपटॉप नहीं है, लेकिन कभी कभार आप गेमिंग कर पाओगे। इस लैपटॉप की अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करूं तो थ्री सेल 55 वॉट आवर की बैटरी लगी हुई है। स्क्रीन ब्राइटनेस को मैंने 50% पे रखा था, बैकलाइट कीबोर्ड ऑफ था, मूवी वगैरह देखी, इंटरनेट ब्राउजिंग भी किए और कुछ बेसिक से टास्क भी किए, तो मुझे आराम से चार से पाँच घंटे के आसपास बैटरी बैकअप मिल गया था, जो कि काफी अच्छा है। और फ्रेंड्स एक कमेंट्स मुझे सबसे ज्यादा देखने को मिला है, अभी रिसेंटली में मैंने एसर एस्पायर लाइट का रिव्यू किया था और वहां कमेंट्स में मुझे देखने को मिला है कि एसर की सर्विस क्या है, कोई न्यू ब्रांड थोड़ी है, एसर काफी पुराना ब्रांड है और सर्विस को लेकर आपको कोई भी दिमाग में कोई भी क्वेश्चन रखना ही नहीं है, क्योंकि One Of The Best आपको सर्विस मिल जाएगी। यहां मैं कह सकता हूं एचपी, डेल, लेनोवो और एसर और एसूस, इनकी सर्विस आपको बेस्ट ही मिलती है। इस लैपटॉप की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो शायद अभी ये लिस्टेड है थर्टी फाइव थाउजेंड में, और आपको पता है कि फेस्टिवल सेल स्टार्ट हो चुकी है, तो शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि ये लैपटॉप थर्टी थाउजेंड के बजट में मिल रहा है। सिक्सटीन जीबी वेरिएंट है, एट जीबी वेरिएंट की रेट है शायद टू थाउजेंड के आसपास आपको कम देखने को मिलेगी। तो मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि आप सिक्सटीन जीबी वेरिएंट के लिए जाओ। और फ्रेंड्स अगर ये लैपटॉप आपको थर्टी थाउजेंड के बजट में मिलता है ना, तो मैं ये कह सकता हूं कि इस बजट में one of the best laptop रहने वाला है। और फ्रेंड्स कई यूजर्स ऐसे हैं जिनका डिफरेंट बजट है और डिफरेंट लैपटॉप परचेज करने की सोच रहे हो, तो अभी मैंने रिसेंटली में मैं काफी सारे लैपटॉप सजेस्ट कर दिए हैं बेस्ट सेल के रिगार्डिंग 25, 30, 35, 40, 50 और 60,000 के बजट के बेस्ट लैपटॉप है, तो आप उन वीडियोज को भी जाके चेकआउट कर सकते हो। सो, आपके लिए ये वाला वीडियो यूजफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हंड्रेड के सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो फ्रेंड्स कर क्या रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching, have a nice day, जय हिंद, वंदे मातरम।